खबर रिवा चिले से हैं जहां आज जगे जगे महिलाओं के द्वारा हर्चट की पूजा की रही आपको बता दे कि हर्चट की पूजा मा अपने पुत्र की लंबी आयू और पुत्र प्राप्ति के लिए करती है जहां शहर भर में महिलाओं में ब्रत और पूजा के प्रति शद्धा की भावना देखने को मिली वही महिलाओं के द्वारा अपने पुत्र की लंबी आयू की कामना के लिए अपने आगर में जाली छुली के समच दूद दही महुआ बांस की पूजा आरजना की गई हर्चट की पूजा में महुआ का सबसे बड़ा महातु होता है आईए आपको ले चलते हैं हम रीवा चिले की कुछ घरों में जहां आज महिलाओं के द्वारा पूजा अरजना कर अपने पुत्र की लंबी आयू के लिए कामना की गई और दिखाते हैं आपको कि किस तरह से ह कर कहने लगे कि तेरा पुत्र जीवित हो जाए फिर उन्होंने कहा तुमने हमारा प्रत किया है इसलिए तुम्हारा पुत्र जीवित हो गया अब तुम्हारी रानी भी इस रेश्ट ब्रत को बिद्वूरण करें तुनका भी पुत्र जीवित हो जाएगा धाय के पुत्र को दिलाग करती, अपने प्रांथ यागने को त्यार हो गई, और राजा भी ब्यापतु राजा भी ब्यापुल होकर हाथ महातनी नमस प्वाहाथ अबो महिना के कृष्ण पच के छट प्राफ्ट हो उजिन्दा नारी नियम पुरा प्राथा का नियम करके ब्रत करा है रोज रोज से बाजित फुब्रत का नियम करने गई अब मज्ञान काल में देवता का पूजन करने लगे धाय वहाँ एक सूने मंदिर में पारवकी कार्द के गणे से असिव जी का बेतूजा करती थी ये दरसल जो माने बहुत पुरानी बात है महराश सुभद्र के राजमिक धाय थी तो राजकुमार को लेकर खिल्माने गई नदी तरफ है और इधा उधर चली गई मगर नीर लिया राजकुमार को तो फिर गुसा में उनके जो धाय का पुत्र था उसको भवक्तियाद में मने आवा में डलवा दिया था राजाने तो जंगल में जाके संकर पार्वति कार्थ के गणेजी का पूजन करने लगी और वहां जंगल में है कुसा पलास के नीचे जो है माटी के संकर पार्वति जी बना के पूजा करती थी महुआ पसाई के चावल यही मिलता था यही खाती थी और इसमें भाइस का भी हमारे हाँ सब जांगरों को महत्त मिलता है इसमें भाइस को भी महत्त भाइस का माठा घी दूध दही सठाना चाहिए और फिर राजा जो है तो जब आबा निकाला गया तो उसका धाय का पुत्र जीवित हो गया धाय के तपोगल से तो फिर राजा भी गए जंडल में वह बत्मानी ब्रत को किया तो राजा कभी मगर से जो पेट में चला गया था राजकुमार जिंदा हो गया था अनेक उत्र हुए थी हल खश्टी ब्रत है और बड़ा महत्त है इसका और आज बल्राम जी का जो है जनान द प्रशाद पंडित दानों प्रशाद